Assalamu alaikum students, this is AyniShah and you people are watching my YouTube channel AyniShah. आज हम पढ़ेंगे BS course code 9417 का, जो कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का कोर्स कोड है। इसमें हम ये बुक है जी अंडरस्टैंडिंग मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स। इसमें आज हम डिस्कस करेंगे about chapter number two, unit number two के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। यूनिट नंबर टू में हमें क्या बताया गया है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। सो यूनिट नंबर टू है जी हमारे पास page number thirty seven, linear and quadratic equations. Linear and quadratic equations क्या होती हैं बेसिकली आज हम इंट्रोडक्शन लेंगे, उसके बाद हम एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। सो linear and quadratic equations में हमें क्या बताया गया है, पेज नंबर हम स्टार्ट करते हैं थर्टी एट। जी तो पेज नंबर थर्टी एट में हमें बताया गया है लीनियर एंड क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के कंटेंट्स कि हम इसमें पढ़ेंगे क्या क्या। तो दो ही हमारे पास टॉपिक हैं basically. First of all linear equations, उसके बाद लीनियर इक्वेशंस के मेथड, वन वेरिएबल से कैसे सॉल्व किया जाता है, टू वेरिएबल से कैसे सॉल्व किया जाता है, देन उसके फोर मेथड्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम सेकंड टॉपिक अपना डिस्कस करेंगे जो कि इस चैप्टर में है, वो है जी क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को किस किस मेथड से हम सॉल्व कर सकते हैं वो हम मेथड्स पढ़ेंगे। सो, हम स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट। जी तो आपकी बुक का पेज नंबर फोर्टी पे हम आ चुके हैं। लीनियर इक्वेशन के बारे में पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ले, ले लेते हैं, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। बेसिकली लीनियर इक्वेशंस होती क्या हैं, व्हाट इज़ लीनियर इक्वेशंस, तो हम डिस्कस करते हैं। First of all linear equations are the algebraic equations which involve variables and constants and the variables involved involved have power exactly equal to one. Basically इस लाइंस में ये बताया गया है, इन लाइंस में ये बताया गया है जी कि लीनियर इक्वेशन जो है वो अलजेब्रिक इक्वेशन होती है और इक्वेशन ऐसी चीज़ जिसमें इक्वालिटी पाई जाए। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक इक्वेशन है, एक हमें कैसे पता चलेगा जी कि हमारे पास ये इक्वेशन है कि नहीं, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, जैसे हमारे पास नीचे एग्जांपल्स हैं x plus two is equals to zero जी, तो ये हमारे पास क्या है जी, इक्वेशन है। कैसे हमें पता चला इक्वेशन है, इक्वालिटी इसमें पाई जा रही है बराबर, तो हम क्या कहेंगे, दिस इज इक्वेशन. ठीक हो गया। अच्छा जी, लीनियर इक्वेशन अब क्या होती है, लीनियर इक्वेशन ऐसी इक्वेशन होती है जिसमें वेरिएबल की पावर वन हो। जैसे ये वेरिएबल है हमारे पास, वेरिएबल हमारे पास होते हैं एक्स वाई और कॉन्स्टेंट्स वो होते हैं जिन्हें हम, जिनकी वैल्यू हम चेंज नहीं कर सकते। लाइक टू जो है वो हमारे पास है जी कॉन्स्टेंट्स, कांस्टेंट है, ठीक है, सिंगल है तो कांस्टेंट होगा, और एक्स हमारे पास है जी वेरिएबल।
आ, हमें लीनियर इक्वेशंस के बारे में बताना है तो लीनियर इक्वेशंस क्या होती हैं? जिस वेरिएबल की पावर हमारे पास वन हो एग्जैक्टली वन हो like this and like this x plus two है तो ये हमारे पास क्या होगी? Linear equation that is equation and power one and also included हम very constant then it is called linear equation. ऐसी इक्वेशन जिसकी, जिसमें वेरिएबल्स की पावर हमारे पास वन हो, उसे हम कहते हैं लीनियर इक्वेशन। देन उन्होंने एग्जांपल्स दी हुई हैं। X plus two is equals to zero. देखें जी, x वेरिएबल है और उसकी पावर हमारे पास क्या है? वन, तो इसे हम कहेंगे लीनियर इक्वेशन। उसके बाद टू वाई प्लस एक्स है, तो इनमें y और x हमारे पास वेरिएबल्स हैं, इन दोनों की पावर्स हमारे पास वन है, तो हम इसे क्या कहेंगे? लीनियर। और जब इक्वालिटी आ गई है तो क्या बोलेंगे? इक्वेशन, लीनियर इक्वेशन बन जाएगी। ऐसे ही सो ऑन उन्होंने नेक्स्ट एग्जांपल दी है two x plus four y, तो टू एंड फोर हमारे पास क्या होंगी? Constants, and y and x हमारे पास क्या है जी? वेरिएबल। वेरिएबल की पावर क्या है हमारे पास? One, that is linear equation. आगे है जी linear equations in one variable, तो वन वेरिएबल में लीनियर इक्वेशन कैसी होती है वो हम डिस्कस करते हैं। These are the linear equations which involve only one variable. ऐसी इक्वेशंस, ऐसी लीनियर इक्वेशंस जिसमें, जिनमें सिर्फ और सिर्फ एक वेरिएबल पाया जाता है। For example x plus two is equals to zero, that is one variable linear equation, linear equation in one variable. Two y plus x is equals to minus three, that is linear equation in two variables. So अभी हम इसके बारे में डिस्कस करने लगे हैं x plus two is equals to zero. जी तो जनाब एग्जाम्पल नंबर वन है हमारी x plus two is equals to zero is a linear equation in one variable. The solution of linear equation means we have to find the value of the variable involved. कह रहे हैं इस इन लाइंस में उन्होंने बताया हुआ है जी कि x की हमने वैल्यू फाइंड करनी है, तो हम x की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे? हमारे पास basically x plus two is equals to zero है, तो हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो क्या करेंगे? x is equals to zero, sorry x में हम कुछ ऐसा ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे कि ये टू हमारे पास कैंसिल हो जाए, तो हम ऑब्वियसली क्या करेंगे, x plus two minus two is equals to zero minus two. ठीक हो गया, दोनों साइड्स पे प्लस करेंगे या माइनस करेंगे वो दोनों साइड्स पे करेंगे, तो हमने इस साइड पे भी किया और इस साइड पे भी किया, तो ये और ये कैंसिल हो गए, तो x is equals to zero minus two means minus two, that is value of x. Linear equation in one variable को हम इस तरह से सॉल्व करेंगे।
<clears throat> नेक्स्ट है जी हमारे पास लीनियर, जी देख लें जी आप भी, एक्स की वैल्यू उन्होंने माइनस टू सॉल्व करके निकाली है। देन उन्होंने ग्राफ जो है वो डिज़ाइन किया है, ग्राफ में रिप्रेजेंट किया है। तो ग्राफ कैसे बनाते हैं जी वो भी मैं आपको मेथड बता देती हूँ। That is very simple. ये हमारे पास है जी ग्राफ बनाने का मेथड। ये हमने ग्राफ बनाना है और एक्स एक्सिस इस साइड पे होती हैं और वाई एक्सिस इस साइड पे होते हैं। इस साइड पे एक्स की पॉजिटिव वैल्यूज़ होती हैं और इस साइड पे भी वाई की पॉजिटिव वैल्यूज़ होती हैं। इस साइड पे एक्स की नेगेटिव वैल्यूज़ होती हैं और इस साइड पे वाई की नेगेटिव वैल्यू होती हैं। सो, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो होता है, one two three four, one two three and this one one two three, one two and three. हमारे पास x की नेगेटिव वैल्यू टू आई है, तो x negative and two one is this. तो ये हमारे पास क्या बन गया पॉइंट। ये है हमारे पास जी जनाब linear equation in one variable, linear equation in one variable. Then हम आगे डिस्कस करेंगे जी linear equation in two variable, लेकिन पहले हम linear equation in one variable discuss कर लेते हैं। उसके बाद उन्होंने एग्जांपल टू दी हुई है। Let us suppose that we have the linear equation two y minus five is equals to zero. तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, two y minus five is equals to zero. Two y minus five is equals to zero. सबसे पहले हमारा मेथड है टू वाई, इस फाइव को कैंसिल करने के लिए हम इसमें फाइव को ऐड कर लेंगे, इसके रेसिप्रोकल करते हैं, मतलब कि इसके उल्ट करते हैं। जैसे माइनस फाइव है तो यहाँ पे प्लस फाइव ऐड करेंगे, दोनों साइड्स पे करेंगे। टू वाई ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो हमारे पास बचेगा फाइव। उसके बाद अब टू यहाँ पे है, मल्टीप्लाई हो रहा, इसको हम डिवाइड कर देंगे दोनों साइड्स पे, टू डिवाइड टू वाई और फाइव डिवाइड टू। यहाँ से वन ये वाले टू कैंसिल हो जाएंगे और वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फाइव बाई टू। जब हम हाँ जब हम कैलकुलेटर पे ये वाली वैल्यू फाइंड करेंगे तो हमारे पास किस तरह से वैल्यू आएगी, इसको हम डिवीजन मेथड से भी कर सकते हैं। टू टू ज़ार फोर, वन नीचे आ गया, माइनस किया, पॉइंट लगा, उसके बाद ज़ीरो और टू फाइव ज़ार टेन, मीन्स कि हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू आई की आई है टू पॉइंट फाइव। इसको हम ग्राफ में कैसे शो करेंगे, Same as it is x और वाई वाली हमने किसकी वैल्यू ली है, वाई की पॉजिटिव वैल्यू है 2.5, तो 1 2 एंड 3, तो 2 पॉइंट इधर दरमियान में होगा, यहाँ पे हमारे पास 0 ओरिजिन होता है। ठीक हो गया। देन हमारे पास पेज नंबर है जनाब 41, 41 पे आ गए हैं Self Assessment Questions। तो Self Assessment Questions कैसे सॉल्व होते हैं? पहला क्वेश्चन है solve the following linear equations in one variable and also represent them on the coordinate plane. तो हमने क्या करना है, कोऑर्डिनेट प्लेन पे भी इसे जाहिर करना है किस चीज़ को, लीनियर इक्वेशंस को, लीनियर इक्वेशंस के one variable in one variable solve करके उसको रिप्रेजेंट करना है लीनियर इक्वेशन कोऑर्डिनेट प्लेन पे भी। कोऑर्डिनेट प्लेन बेसिकली इस प्लेन को बोला जाता है। So two x minus one is equals to zero, तो इसको हम सॉल्व करते हैं, इसमें से एक्स की वैल्यू निकालते हैं। तो यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे two x minus one is equals to zero, दोनों साइड्स पे वन को ऐड कर लेंगे, ज़ीरो प्लस वन तो हमारे पास आ जाएगा टू एक्स, ये दोनों कैंसिल हो गए और वन। अब हम हमने टू को कैंसिल करना है तो टू को डिवाइड कर लेंगे दोनों साइड्स पे, ये कैंसिल हो गया, x is equals to one point two and x is equals to zero point five approximately. हमें पता होता है वन पॉइंट टू किसके इक्वल है, ज़ीरो पॉइंट फाइव के इक्वल। इधर हम डिवाइड करके देख लेते हैं, टू सॉरी वन एंड टू, तो टू को वन से सॉल्व नहीं कर सकते इसलिए ज़ीरो पॉइंट लगेगा, नीचे ज़ीरो आ गया, टू फाइव ज़ार क्या होता है टेन, तो हमारे पास क्या आ गया ज़ीरो पॉइंट फाइव। देन एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या फाइंड आउट फाइंड आउट हुई है ज़ीरो पॉइंट फाइव। अगर हम इसी ग्राफ पे चेक कर लें तो हमारे पास एक्स पॉजिटिव की वैल्यू आई है। कैसे पता चलता है एक्स पॉजिटिव है या नेगेटिव है? तो चेक करें जना, चेक करें जी, यहाँ पे एक्स की वैल्यू नेगेटिव आई है पॉजिटिव आई है, तो एक्स की वैल्यू ऑब्वियसली पॉजिटिव आई है। तो ज़ीरो पॉइंट फाइव वन से भी पहले होगा, मीन्स के यहाँ पर लाई करेगा। उसके बाद है <clears throat> y minus three by two is equals to one. Question number two है, पेज नंबर फोर्टी वन पे Self Assessment Question है। तो क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट टू है, उसको हम सॉल्व करते हैं। Y minus three by two is equals to one, तो माइनस थ्री बाई टू को कैंसिल करना है, मीन्स के minus three by two plus करेंगे three by two both sides पे, वन प्लस थ्री बाई टू, तो यहाँ पे ये दोनों कैंसिल हो गए। वाई की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, इस one plus three by two का एलसीएम लेंगे तो टू वन ज़ा टू प्लस थ्री बाई टू, तो वाई की वैल्यू हमारे पास क्या निकल आई जी, हमारे पास निकल आई है जी two plus three five and five by two.
Same question, same example number two है ये। Question one Self Assessment का क्वेश्चन वन जो है वो same to same question number इसका पार्ट टू जो है वो सेम टू सेम हमारे पास एग्जाम्पल टू जो कि पेज नंबर फोर्टी पे हम सॉल्व कर चुके हैं। सेम एज it is वही वैल्यू आई है फाइव की, क्या आई है जी टू पॉइंट फाइव, तो इसको भी एज it is कर लेंगे। उसके बाद है two x is equals to zero, तो यहाँ पे टू के साथ डिवाइड करेंगे, ज़ीरो डिवाइड होगा टू को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास ज़ीरो आएगी। इसका मतलब ये है कि यही एक्स की वैल्यू ज़ीरो पे लाई करेगी। उसके बाद है five y plus ten is equals to zero, तो इसमें टेन जो है वो ऐड भी कर लेंगे और सब्ट्रैक्ट भी कर लेंगे, तो हमारे पास आ जाएगा five y plus ten is equals to zero. उसके बाद five y plus ten minus ten is equals to zero minus ten, ये दोनों कैंसिल हो गए, five y is equals to minus ten आ गया। उसके बाद फाइव के साथ डिवाइड करेंगे तो फाइव बाई फाइव और वाई और माइनस टेन बाई फाइव ये कैंसिल हो गए, और उसके बाद y is equals to five two ज़ार और माइनस आ गया माइनस टू, वाई की वैल्यू हमारे पास माइनस टू है। जैसे ये प्लेन में उन्होंने कोऑर्डिनेट ड्रा किए हुए हैं उसी तरह वाई की वैल्यू हमारे पास नेगेटिव टू आई है, मीन्स के ये वाई पॉजिटिव है और ये वाई नेगेटिव है नीचे वाला, तो वाई की वैल्यू टू आई है, तो ये वाला टू इस ऐसे इस तरह से लाइन ड्रा हो जाएगी। I hope आज का लेक्चर आप लोगों को समझ आ गया होगा। बेसिकली हमने आज पढ़ा है लीनियर इक्वेशन। लीनियर इक्वेशन ऐसी इक्वेशन जिसमें वेरिएबल की पावर वन इन्वॉल्व हो। उसके अलावा हमने पढ़ा है linear equation in one variable. सबसे पहले बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि एक, एक इक्वेशन में वेरिएबल कौन सा होता है और कांस्टेंट कौन सा होता है। सो, उसके बाद हमने पढ़ा जी वेरिएबल, वन वेरिएबल में लीनियर इक्वेशन को कैसे किया जाता है, तो वहाँ पे बेसिकली हमने एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है और उसको प्लेन पे ड्रा कर देना है। बहुत इजी है, कोऑर्डिनेट प्लेन, तो उस पर ड्रा कर देना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे linear equations in two variables. अगर आपको कोई भी मसला है इस लेक्चर में, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप जो है वो कमेंट में पूछ सकती हैं। और अगर आपको मेरा आज के लेक्चर की समझ आ गई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।